Hello everyone, welcome to Skill IQ. Skill IQ में आपका स्वागत है। तो लूसेंट इंग्लिश का सॉल्यूशंस यहाँ पे प्रोवाइडेड है आपके लिए कॉमन एरर का, जो कि किसी भी बेसिक एग्ज़ाम के लिए भी मतलब एक दो क्वेश्चंस का वेटेज ज़रूर रहता है। अ, फिर यहाँ पे आर्टिकल्स रहेंगे, इसमें 25 क्वेश्चंस दे रखे हैं यहाँ पे, आर्टिकल्स के एरर से रिलेटेड रहेंगे। ये हमारा चैप्टर है ट्वेंटी थर्ड, वहाँ पे दे रखे हैं कॉमन एरर सभी चैप्टर्स के, ठीक है। कहीं ना कहीं से कॉमन एरर आपको मिलते रहेंगे। और सेंटेक्स के लिए हम बना चुके हैं, चैप्टर में से भी बना चुके हैं और ट्वेंटी थर्ड चैप्टर में से भी बना चुके हैं। यहाँ पे सेकंड क्वेश्चन है, मतलब सेकंड पार्ट है इसका, आर्टिकल से, आर्टिकल के चैप्टर से भी बना चुके हैं और यहाँ से भी बना देते हैं। ये हमने कुछ ट्राई किया है टाइप करके, और मोबाइल से, आप विश्वास करें इस चीज़ को कि मोबाइल से टाइप किया है कीबोर्ड लगा के। आप इस मेहनत को मुझे नहीं लगता कि कितना मतलब, अ, एप्रिसिएशन देंगे या कितना प्यार देंगे इस चीज़ को जो हम करने की कोशिश कर रहे हैं एक, बाकी देखते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं अपने क्वेश्चंस को, और आगे जो है जैसा भी होगा आप शेयर करेंगे, क्या करेंगे क्या नहीं करेंगे मैं कुछ नहीं जानता इस चीज़ के बारे में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, फर्स्ट क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं, ठीक है। चलिए देखिए, we all must respect an honest person. यहाँ पे गलती क्या मिलेगी, आर्टिकल की मिलेगी। अब यहाँ पे ऑनेस्ट से पहले एन लगा रखा है, ये बिल्कुल ठीक है और कहीं इसमें कोई गड़बड़ नहीं है, तो मतलब इसमें कोई भी एरर नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, my father does not go to the city on the foot, he goes there by train. अब यहाँ पे एक चीज़ ज़रूर, अ, देखने को मिलती है हमें। अब यहाँ पे कुछ फ्रेजेस दिए हुए होते हैं, ठीक है, कुछ फ्रेजेस होते हैं और उन फ्रेजेस में ऑन the foot नहीं होता, ऑन फुट होता है, ठीक है। ऑन the foot कभी भी नहीं होता है, ऑन फुट होता है। और कुछ, अ, हमारी बुक में ही दे रखे हैं, ये तो मुझे ध्यान में नहीं है किस पेज नंबर पे होगा। हाँ, ये बात बिल्कुल हो जाती है, पेज नंबर तक याद हो जाते हैं जब आप किसी भी चीज़ को बड़ा शिद्दत से, बड़े अच्छे तरीके से जब आप पढ़ते हैं, ओके। तो पेज नंबर तो ध्यान नहीं है, बट रूल जरूर दिया हुआ है। ऑन प्रेपोजिशन के साथ कुछ वर्ड्स दिए हुए मिलेंगे उसमें, इन प्रेपोजिशन के साथ कुछ वर्ड्स दिए हुए मिलेंगे, एट प्रेपोजिशन के साथ कुछ वर्ड्स दिए हुए मिलेंगे, बाय प्रेपोजिशन के साथ कुछ वर्ड्स दिए हुए मिलेंगे। उन्हीं वर्ड्स को पढ़ लीजिए, उन्हीं में से एक जो है ऑन फुट भी मिलेगा आपको, ऑन the foot नहीं मिलेगा, ठीक है, ऑन फुट मिलेगा आपको, ठीक है। तो यहाँ पे ये द नहीं आने वाला, यहाँ पे सिर्फ इसी बात की गलती थी और कोई भी गलती यहाँ पे नहीं है। Next question, he goes to bed at night every day.
यहाँ पे है ना सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है, यहाँ पे समझने की सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ क्या है वो ध्यान से देखें। यहाँ पे एक वर्ड लिखा हुआ है बेड, ठीक है, टू बेड। यहाँ पे बहुत सारे वर्ड्स होते हैं, अब मैं लिखूंगा तो गड़बड़ हो जाती है, बोर्ड वाइट बोर्ड पे करते तो अच्छा रहता, बट मैं ये सोच रहा हूँ कि अभी तो यहीं पे कर लेते हैं, ठीक है, क्योंकि उसमें बहुत ज़्यादा टाइम लगता है और फिर बहुत ज़्यादा बड़ा वीडियो बनता है, बिकॉज वो कैमरे का वीडियो हो जाता है, फिर उसको अपलोड करने के लिए भी बहुत सारा नेट चाहिए, ठीक है। वैसे आजकल मैं वी आई का नेट यूज़ कर रहा हूँ, रात को बारह बजे से छः बजे तक जो फ्री मिलता है उसको यूज़ कर रहा हूँ। रात को जग जग के मैं वीडियोस को अपलोड कर रहा हूँ। अब अगर मैं आपको पर्सनली बताना चाहूँ, वैसे ये कोई मतलब बड़ाई वाली बात नहीं है, बट ये ज़रूरी हो गया है क्योंकि आपको डेढ़ जी बी नेट वैसे भी दिन में चाहिए यूज़ करने के लिए, आपको वीडियोस देखने होते हैं, टाइम पास भी करना होता है और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं ना। तो <clears throat> यहाँ पे है ना बहुत सारे वर्ड्स हैं जिनको मैं आपको बोल के बता देता हूँ। यहाँ पे आपका स्कूल है, कॉलेज है, चर्च है, ये भी रूल में है और उन्हीं में से एक वर्ड बेड भी है, ठीक है। टेबल है, हॉस्पिटल है, मार्केट है, प्रिजन है, जेल है, कोर्ट है, टेम्पल है, मॉस्क्यू है, यूनिवर्सिटी है। अब ये सारे वर्ड्स हो गए। अगर आपके पास बुक है तो आप पीछे रूल में भी देख लेंगे। आ, फिर अगेन मुझे रूल नंबर ध्यान नहीं है, बट रूल जरूर है। अग ये चीज़ समझने की कोशिश कीजिए जो मैं अभी आपको बता रहा हूँ। तीन चीज़ें हैं। एक होता है primary purpose, primary purpose. Primary purpose का मतलब क्या होता है? आप जैसे मान लीजिए आप बेड वर्ड का यूज़ करें, कहाँ पे गए, ये रहा, बेड वर्ड का यूज़ करेंगे। बेड किस लिए होता है? सोने के लिए होता है, ये इसका प्राइमरी पर्पस है, ठीक है। इसके अलावा अगर इसका कोई और पर्पस होगा तो इसके साथ द लगेगा, ठीक है। अगर इन्हीं सभी वर्ड्स को काउंटेबल नाउन के रूप में किया जाएगा यूज, तो उसके साथ अकॉर्डिंग टू उसकी प्रोनाउंसिएशन या जो भी रूल्स होते हैं, ए या फिर एन में से कोई एक लगेगा। कहने का मतलब क्या है, जो भी मैंने वो पूरी लिस्ट बताई, college, church, mosque, bed, table, जो भी हॉस्पिटल, जो भी वर्ड्स थे, इनके साथ तीनों चीज़ें हो सकती हैं, ठीक है। इनके साथ ए या एन हो सकता है, इनके साथ द हो सकता है, इनके साथ जीरो आर्टिकल हो सकता है। अब यहाँ पे हमारा क्या है, यहाँ पे हमारा दिया गया है प्राइमरी पर्पस, ठीक है। देखो ये क्या, क्या दे रखा है, he goes to bed at night every day. Every day का मतलब ये हर रोज़ की बात है और ये क्या करने के लिए है, ये उसका प्राइमरी पर्पज यानी कि मूल उद्देश्य के लिए है। तो यहाँ पे बेड किसके लिए, सोने के लिए, तो यहाँ पे टू के बाद है ना द आर्टिकल आएगा क्योंकि प्राइमरी पर्पज की बात की गई है यहाँ पे। अगर काउंटेबल नाउन के रूप में यूज किया जाता तो ए या एन हो सकता था। अगर यहाँ पे पर्टिकुलराइज्ड सेंस में यूज किया जाता या अदर पर्पज के लिए यूज किया जाता तो यहाँ पे इसके साथ द हो सकता था। इस तरीके की चीज़ें आप ज़रूर पढ़ते रहें, बड़े अच्छे तरीके से, बड़े ध्यान से आप चीज़ों को करते रहें, तभी चीज़ें क्लियर होंगी। Next question, The man can not live by bread alone. अब यहाँ पे ना एक चीज़ ज़रूर देखें, यहाँ पे चार वर्ड्स हैं, एक तो है मैन, एक है वुमेन, ठीक है, एक है ह्यूमैनिटी और एक है मैनकाइंड, ठीक है। मैनकाइंड बोल रहा हूँ, अगर अच्छे तरीके से समझ में ना आ रहा हो तो उसके लिए माफ़ी चाहूँगा। ये चार वर्ड्स हैं, ठीक है, ये चार वर्ड्स अगर व्यापक अर्थ में यूज़ किए गए हैं, व्यापक अर्थ के लिए यूज़ किया गया। अब व्यापक कैसे होगा? The man can not live by bread alone. अब इस लाइन का मतलब, इस पूरे सेंटेंस का मतलब, पूरे वाक्य का मतलब क्या हुआ कि जो आदमी है ना वो खाने के बिना नहीं रह सकता। अब आदमी, यहाँ पे मैन सिर्फ एक व्यक्ति के बारे में बात नहीं की जा रही या किसी पर्टिकुलर पर्सन की बात नहीं की जा रही, ठीक है, इसलिए इसको व्यापक अर्थ में यूज किया गया है। तो इसके साथ हम कोई भी आर्टिकल नहीं लगाएँगे। I repeat, जब भी इन चारों वर्ड्स को मैन, वुमेन, माइन, मैनकाइंड, ह्यूमैनिटी, इन सबको अगर हम व्यापक अर्थों में यूज़ कर रहे हैं तो इनके साथ हम कोई भी आर्टिकल नहीं लगाएँगे। अगर हम इनको पर्टिकुलराइज सेंस में यूज़ कर रहे हैं तो आप उसके साथ द लगाएँगे। उसमें वुमेन भी हो सकता है, उसमें ह्यूमैनिटी भी हो सकता है, उसमें मैनकाइंड भी हो सकता है, उसमें मैन भी हो सकता है, ठीक है। उसके बाद अगर उसको हम लिमिट, लिमिटेड कर देंगे, अगर हम उसको लिमिटेड कर देंगे या फिर आप काउंटेबल नाउन के रूप में यूज़ करोगे तो उसके साथ ए या फिर एन का यूज़ होगा। Next question, it is written in Gita that God incarnates himself in, in the times of trouble. अब यहाँ पे गीता से पहले द लगेगा क्योंकि ये एक, uh, होली बुक है हिंदूज के लिए, ठीक है, हमारी हिंदूज की, uh, जो है होली बुक है ये, तो इसके पहले हम द लगाएँगे। एक यहाँ पे वर्ड आया हुआ इनकारनेट्स। अब आप पढ़ तो रही हैं, क्या पता कब देखने को मिले कब ना देखने को मिले, तो वर्ड्स का meaning according to their importance, spelling के हिसाब से, एंटोनियम सिनोनियम के हिसाब से, वोकैब के हिसाब से भी अगर आप चीज़ों को करेंगे तो मुझे ऐसा लगता है कि अच्छा रहेगा। और यहीं पे बता दिया जाए इसके बारे में तो क्या दिक्कत है। अब इस ये होता है पार्ट ऑफ स्पीच के हिसाब से वर्ब, ठीक है, और इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब आप समझ भी गए होंगे, ठीक है। अवतार, अवतार होना कहेंगे क्योंकि वर्ब है incarnates, present indefinite tense use किया गया है, ठीक है। तो इनकारनेट जो है वर्ब होती है, इनकारनेटेड, इनकारनेटेड इसका सेकंड एंड थर्ड फॉर्म होता है। क्लियर हो रहा है ना? बिल्कुल होना चाहिए, क्लियर होना चाहिए, नहीं तो बात ही नहीं बनेगी। तो इनकारनेट्स यहाँ पे क्या है, वर्ब है, अवतार होना, शरीर धारण करना, ठीक है, शरीर धारण करना, ठीक है, ये सब जो है मतलब आप इनकारनेट्स के बता सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या होगा? नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा सिक्स्थ होगा। I met a person, I met a person I met in the theatre was the playwright himself. यहाँ पे हमारा क्या दिक्कत है, मतलब जिस व्यक्ति से मैं मिला था कहाँ पे, थिएटर के अंदर। जिस व्यक्ति से मैं मिला था कहाँ पे, थिएटर के अंदर, है ना, उसी व्यक्ति की बात की जा रही है। तो आप यहाँ पे अ पर्सन मत कहिए, अ पर्सन मतलब अननोन पर्सन, अननोन पर्सन की बात की जा रही है। लेकिन इसके बारे में बात कर ली ना आपने कि वो एक प्ले राइट था, खुद ही वो एक प्ले राइट था, हम्म? तो उसी व्यक्ति की बात आप कर रहे हैं, तो आप इसके पहले द लगाएँ, आ ना लगाएँ, क्योंकि वो पर्टि-, किसी पर्टिकुलर पर्सन की आप बात कर रहे हैं, ठीक है, किसी अननोन व्यक्ति की आप बिल्कुल भी बात नहीं कर रहे हैं, किसी पर्टिकुलर पर्सन की बात कर रहे हैं, तो उसके पहले द लगाइए, आ मत लगाइए। Both the civilians and army men joined the war, world war first या वर्ल्ड वॉर, है ना, जो आर्मी मैन या फिर दोनों ने ही जो है, अ, कॉमन मैन या फिर आर्मी मैन दोनों ने ही क्या किया था, वर्ल्ड वॉर को जो है क्या किया था, अ, ज्वाइन किया था। तो यहाँ पे जो वर्ल्ड वॉर है ना, the world, the first world war होना चाहिए था यहाँ पे, the first, the first, uh, world war जो है यहाँ पे होना चाहिए था, ठीक है। तो यहाँ पे क्या दिक्कत है, यहाँ पे भी हमें दिक्कत जो है ढूंढनी होगी। अब यहाँ पे दिक्कत क्या है, देखो यहाँ पे फर्स्ट जो है टाइप करना भूल गए, तो अब यहाँ पे देखो प्रॉब्लम क्या है, एंड है, सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट में क्या सीखा था, दो बंदों की बात कर रहे हैं, ठीक है, एक तो सिविलियन की बात कर रहे हैं, एक आर्मी मैन की बात कर रहे हैं, तो इस आर्मी मैन के पहले भी क्या लगाओगे आप, द जो है यहाँ पे लगाओगे, ठीक है, क्योंकि अलग-अलग जो है, अ, व्यक्तियों की आप जो है यहाँ पे बात कर रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है eighth, this candidate lacks an experience otherwise he is well qualified. यहाँ पे जो है एक्सपीरियंस से पहले एन नहीं होगा, इसको हमें हटाना होगा। क्यों? क्योंकि एक्सपीरियंस जो है ना वो क्या है, वो एक अनकाउंटेबल नाउन है। अगर ये काउंटेबल नाउन होता तो उसके पहले हम ए या फिर एन लगाते, नहीं तो हम इसके पहले जीरो आर्टिकल रखते हैं, कोई भी आर्टिकल यहाँ पे यूज नहीं करेंगे। नेक्स्ट जो स्लाइड है ना उसके ऊपर मूव करते हैं। अगर अच्छा लग रहा हो तो आप शेयर कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि पहले हम 11 के सब्सक्राइबर तक पहुँच चुके थे, आज तक तो और भी बहुत सारी इम्प्रूवमेंट होनी चाहिए थी, बट चैनल डिलीट हो जाने के बाद वापस से वहीं पे आके खड़े हो गए, सारी चीज़ें दोबारा से रिकॉर्ड करनी पड़ रही हैं, तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं, कोई बात नहीं, दोबारा करनी चाहिए चीज़ें।
सेटबैक भी बहुत ज़रूरी होते हैं ना, चलो कोई बात नहीं। A sun is shining brightly about the horizon, ये आ सन नहीं होगा, द सन होगा, क्योंकि जो ये लिमिटेड चीज़ें होती हैं, यूनिवर्सली एक ही चीज़ है या यूनिक थिंग अगर आप इनको कहें, सन मून स्टार्स, ये सब जो चीज़ें हैं, ठीक है, तो इनके साथ आप क्या यूज़ करोगे, द यूज़ करोगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टेंथ क्वेश्चन है, an information supplied to us was not as useful as we first thought it would be. मतलब जो भी इंफॉर्मेशन हमें दी गई ना, वो जितना हम उसको शुरुआत में सोच रहे थे कि हमारे लिए यूज़फुल है, उतना वो हमारे लिए यूज़फुल नहीं है, है ना। एन इंफॉर्मेशन की बात की है इसने, एन इंफॉर्मेशन की बात नहीं करेंगे क्योंकि उस इंफॉर्मेशन को पर्टिकुलर सेंस में यूज़ किया गया है। तो आप पर्टिकुलर सेंस में जब यूज़ कर रहे हो तो एन की बजाय आप क्या करोगे, द लगाओगे। The information supplied to us, कौन सी इंफॉर्मेशन की बात की जा रही है, जो हमें सप्लाई की गई थी और जिसके बारे में शुरुआत में हम क्या सोच रहे थे कि वो यूज़फुल हो सकती है हमारे लिए, बट वो जो है वेन थी, वो बेकार थी, व्यर्थ थी, कोई मतलब नहीं बनता था उस इंफॉर्मेशन का। नेक्स्ट है, he is very thirsty, give him little water to drink. यहाँ पे है ना बड़ा इंपॉर्टेंट वर्ड आ गया लिटल, ठीक है, क्योंकि दिक्कत भी यहीं पे है और ज़्यादातर क्वेश्चंस ये आज भी पुराना नहीं है, ये कल भी पुराना नहीं था और ये आने वाले समय में भी पुराना नहीं है, लेकिन इसका एक साथी और है फ्यू। इनको किस तरीके से यूज़ किया जाता है, फ्यू, अ फ्यू और द फ्यू, ठीक है। इसी तरीके से लिटल, आ लिटल और द लिटल, ठीक है। अब लिटल का मतलब होता है कुछ, ठीक है, फ्यू का मतलब भी ऐसे ही होता है कुछ, लेकिन हम लिटल को किस लिए यूज करते हैं, क्वांटिटी को बताने के लिए, ठीक है। और हम फ्यू को किस चीज़ को बताने के लिए यूज़ करते हैं, नंबर को बताने के लिए। ये बेसिक डिफरेंस होता है इनके बीच में, बड़े ध्यान से सुनते रहना, आपको मज़ा बहुत आने वाला है। आप जब 25वें सेंटेंस के पास पहुंचोगे तो आपको ये लगेगा कि हमने वेस्ट नहीं किया है टाइम जितना भी हमारा लगा दिया भाई ने, है ना। तो नंबर और क्वांटिटी के बारे में बात करते हैं, अब सिर्फ लिटल के ऊपर फोकस करते हैं, फ्यू से उसको जोड़ लीजिए। जब हम लिटल की बात करते हैं तो न के बराबर जीरो, जीरो के बराबर ना, मतलब कुछ नहीं, जीरो के बराबर। जब हम आ लिटल की बात करते हैं तो थोड़ा बहुत, और द लिटल की बात करते हैं जितना भी था सारा का सारा। अब यहाँ पे लगा के देख लीजिए आप किस चीज़ की ये बात कर रहे हैं, ठीक है। देखो He is very thirst, he is very thirsty, give him little water to drink. अब भाई उसको पानी दे रहे हो, कुछ पानी दे रहे हो, तो ना के बराबर तो पानी नहीं दोगे, ठीक है, ना के बराबर तो पानी नहीं दोगे, आ लिटिल पानी तो जरूर दोगे आप उसको, थोड़ा बहुत पानी तो जरूर दोगे आप उसको, ठीक है। तो यहाँ पे इस तरीके से होगा, the little यहाँ पे बिल्कुल भी नहीं होगा, आ लिटिल होगा। I was an unhappy to hear the news of my brother failing in the final examinations. मतलब मेरे को बहुत बड़ा सेटबैक लगा मुझे कि आ, मैं जो है क्या कर रहा हूँ, मैं बहुत ज़्यादा मतलब अनहैप्पी हो गया था, बहुत ज़्यादा नाराज़ हो गया था। आ, तो आ, मेरा भाई जो है क्योंकि फाइनल एग्ज़ाम्स में है ना, क्या हो गया, फेल हो गया, असफल हो गया, तो मैं मुझे सेटबैक लगा एक इस बात को सुन के। अब यहाँ पे इंटरनल और इम्पोर्टेंट बात क्या है, वो है अनहैप्पी को लेके। अब देखो, I am, I was an unhappy, मैं अनहैप्पी था। अनहैप्पी यहाँ पे क्या है, अनहैप्पी यहाँ पे एक एडजेक्टिव का काम कर रहा है, ठीक है, एडजेक्टिव का काम कर रहा है, है ना। तो अनहैप्पी एक एडजेक्टिव का काम कर रहा है जिसके पहले हमने एन लगाया हुआ है। क्या एडजेक्टिव के पहले आर्टिकल लगता है? बिल्कुल लगता है, कोई दिक्कत नहीं है, ये बात तो नहीं है, लेकिन एन का प्रयोग नहीं हो सकता और ना ही कोई दूसरा जो है एडजेक्टिव यूज किया जा सकता। क्यों नहीं किया जा सकता? क्योंकि अनहैप्पी के बाद यानी कि एडजेक्टिव के बाद नाउन का होना बहुत जरूरी है। जब आप एडजेक्टिव से पहले आर्टिकल लगाओगे तो उसके बाद नाउन का होना बहुत जरूरी है। यहाँ पे नाउन नहीं है, यहाँ पे फिर टू प्लस के वर्ब का फर्स्ट फॉर्म आ गया, ये यहाँ पे टू प्लस के वर्ब का फर्स्ट फॉर्म आ गया, ठीक है। आगे फिर अगला सेंटेंस जो है शुरू हो गया, ये टू प्लस के वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ कनेक्ट किया है हमने, I was an unhappy to hear, उसके बाद the news of my brother failing in the final examination, ठीक है। तो अनहैप्पी से पहले कोई आर्टिकल नहीं होगा, एडजेक्टिव अकेला आर्टिकल नहीं लेगा, उसके बाद नाउन होना बहुत जरूरी है। Pandit Jawaharlal Nehru was a great politician and a great statesman. यहाँ पे हम जो है क्या कह रहे हैं, यहाँ पे है ना एंड के साथ दो नाउन्स को जोड़ा हुआ है, politician and great politician and great statesman, और बात की जा रही है सिर्फ एक ही व्यक्ति की। यहाँ पे वॉज बिल्कुल ठीक है, ये कई बार यहाँ पे गड़बड़ भी कर देता है, ये तो यहाँ पे सिंगुलर लिखा हुआ है, ये अगर सब्जेक्ट के रूप में लिख देता तो गड़बड़ हो जाती, यहाँ पे वर दे देता ये और कॉमन एरर पूछ लेता ये हमसे। पेपर में तो कोई भी एरर हो सकता है। अब यहाँ पे तो हमें पता है कि यहाँ पे आर्टिकल में गलती होने वाली है। तो यहाँ पे ये देखो एडजेक्टिव दिया हुआ उसके बाद नाउन दिया हुआ है, एडजेक्टिव दिया हुआ उसके बाद नाउन दिया हुआ है। पहले वाला जो सेंटेंस है ना वो क्लियर हो जाता है यहाँ पे कि अकेला एडजेक्टिव के बाद, सॉरी पहले जो है आप किसको यूज़ नहीं करेंगे, आप जो है आर्टिकल को यूज़ नहीं करेंगे। तो ग्रेट पॉलिटिशियन और ग्रेट ग्रेट स्टेट्समैन किसके बारे में बात की जा रही है, दोनों क्वालिटीज़ किसकी हैं, पंडित जवाहरलाल नेहरू जी की हैं। तो यहाँ पे आ का जरूरत नहीं है, यहाँ पे आर्टिकल नहीं देना है। यहाँ पे आर्टिकल कब देना है या पॉजिटिव एडजेक्टिव यहाँ पे कब देना है, ये तब देना है जब दो अलग-अलग चीज़ों की दो अलग-अलग व्यक्तियों की बात की गई हो, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा एरर हो जाएगा ग्रेट में, दूसरे वाले में, पहले वाले में नहीं। यहाँ पे ये ठीक रहेगा, यहाँ पे ये गलत हो जाएगा, ठीक है। तो ये सी पार्ट में एरर हो जाता है, ठीक है। उसके बाद a piece of this car is higher than that of your, यहाँ पे जो है क्या गलती है, यहाँ पे हमारा क्या गलती है, ठीक है। A piece of this car is higher than that of your, यहाँ पे हमारा आ, गलती आ, क्या होने वाला है, यहाँ पे हमारा एक ही जगह पे हमें द लिखना होगा, ठीक है। और यहाँ पे जो ये ई है, the piece of this car, इस कार का टुकड़ा है ना। और यहाँ पे जो है रूल क्या बनने वाला है, हम ऑफ की बात करते हैं, ठीक है, उसके पहले नाउन होता है और ऑफ के बाद में भी नाउन होता है। तो जो पहले वाला नाउन है ना उससे पहले आर्टिकल अगर लगाते हैं तो द लगाते हैं, ठीक है। यहाँ पे ये वाली बात जो है होती है, ठीक है। पूरा एक, भी एक बार देख लीजिए sentence. The piece of this car, यहाँ पे ऑफ है, this car यहाँ पे नाउन है, यहाँ पे पीस नाउन है, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पे द आया। This car is higher than that of your, yours मत कर देना, योर ही आएगा। उसके बाद the programme which comes on the television, TV भी दे सकता था, टेलीविज़न भी दे सकता है, उसकी मर्जी है, ऐसे ही चीज़ें दे देता है वो। These days in this in the evening is very interesting. यहाँ पे जो टेलीविज़न है ना, ये एक इन्वेंटेड थिंग है। क्या थिंग है? इन्वेंटेड, यानी कि आविष्कारिक चीज़ है ये। जब भी हम आविष्कारिक चीज़ों की बात करते हैं तो उनसे पहले हम जो है आ, वैसे तो द लगाते हैं, ठीक है, वैसे तो उनसे पहले क्या लगाते हैं, द लगाते हैं। जब भी हम आविष्कारिक चीज़ें, नहीं सॉरी द नहीं लगाते हैं, ये यहाँ पे लगा हुआ है, इसी को देख लिया मैंने, नहीं लगाते हैं। जो भी आविष्कारिक चीज़ें होती हैं उनसे पहले द नहीं लगाते हैं। लेकिन जब भी हम उनको कॉमन नाउन के तरीके से यूज़ करते हैं या कलेक्टिव क्या बोलते हैं, काउंटेबल नाउन के रूप में जब उनको यूज़ करते हैं तो ए या एन लगा देते हैं कि मैंने एक रेडियो खरीदा, ठीक है, आई बोट अ रेडियो, है ना, आई बोट अ टीवी, तो वहाँ पे आ या एन यूज़ करते हैं, ठीक है। उसके बाद अगर अ, अगर हम बात करें कि, अ, इन जो इन्वेंटेड चीज़ें होती हैं, जैसे कि कुछ फ्रेजेस होते हैं, listen to the radio, listen to the radio, एक फ्रेज होता है ऑन द रेडियो, ये भी देखा होगा आपने, ऑन द रेडियो। एक फ्रेज होता है ऑन टीवी, ऑन टीवी या ऑन द टीवी, द नहीं लगाएँगे, ऑन टीवी, ठीक है। ये द फिर, फिर मेरा दिमाग में आ रहा है और यहाँ पे यही गलती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, it has been raining very heavily, it has been raining very heavily since last night. अब यहाँ पे क्या होता है, जब भी हम बात करते हैं नेक्स्ट या फिर लास्ट की, ये जो चीज़ें दी हुई हैं, दो वर्ड होते हैं, एक तो नेक्स्ट होता है, एक लास्ट होता है, और इसके बाद आता है time expressing word. Time expressing word में बहुत सारी चीज़ें शामिल होती हैं, संडे, मंडे, ट्यूसडे, वेंसडे, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मॉर्निंग, इवनिंग, आफ्टरनून, नून, मिडनाइट, ये सब, सब के सब इसमें टाइम एक्सप्रेसिंग वर्ड्स होते हैं। इनके, अ, साथ जो है हम कभी भी क्या नहीं करते हैं, इनके साथ हम जो है कभी भी, अ, जो है, अ, आर्टिकल्स का यूज़ नहीं करते हैं, ठीक है, क्योंकि इससे हमें, अ, जो है किस चीज़ का, और इसके पहले जो है सिंस भी लगाया हुआ है, पॉइंट ऑफ टाइम का भी हमें इससे पता चल रहा है, ठीक है, तो इससे हमें पॉइंट ऑफ टाइम का पता चल रहा है, तो उससे पहले हम कभी भी आर्टिकल का यूज़ नहीं करते हैं। तो यहाँ पे हमारा वैसे भी लिखा नहीं हुआ है, ठीक है, वैसे भी हमारा यहाँ पे आर्टिकल हमने लिखा नहीं हुआ है, तो इसका मतलब ये जो है ठीक हो गया हमारा यहाँ पे sentence, it has been raining very heavily since last night. So यहाँ पे कोई एरर नहीं है। चलते हैं लास्ट अपनी स्लाइड पे, अ, यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस बाकी हैं, तो सेवनटीन्थ क्वेश्चन की बात करते हैं। अ, इस क्वेश्चन में दिया हुआ है Suman could not go to the picnic because her mother was, uh, not well. अब यहाँ पे जो है हमारी क्या प्रॉब्लम हो सकती है, ये लिखा हुआ है ना गो टू द पिकनिक, ये द नहीं होता, गो टू पिकनिक होता है, गो टू द पिकनिक नहीं होता। ये कुछ फ्रेजेस होते हैं बुक में दिए हुए हैं, आप उनको रीड कर लीजिएगा, जस्ट रीड कर लीजिएगा, ज़्यादा कोई दिक्कत है यहाँ पे नहीं होगी। As he was feeling very thirsty after the long journey, he went to a bar and ordered cold drink. यहाँ पे हमारी क्या दिक्कत है, कोल्ड ड्रिंक जो है, अ, कहा ना उसने, तो ऑर्डर किया कोल्ड ड्रिंक का, कितनी कोल्ड ड्रिंक का, एक कोल्ड ड्रिंक का, तो कोल्ड से पहले आ लगा दीजिए, ordered a cold drink. A tallest man, नहीं, ये जो है सुपरलेटिव डिग्री है ना, सुपरलेटिव डिग्री से पहले कौन सा, अ, जो है आर्टिकल लगाते हैं, द लगाते हैं। तो the tallest man I have ever seen lives near the village where I was born. Next जो है हमारा page after page the Gita was read and gave it, And it gave, gave it नहीं, it gave great consolation to his mind. सबसे पहले ये वर्ड है, इसके बारे में सीख लीजिए। ये नाउन वर्ड होता है, ठीक है, कॉन्सोलेशन, ठीक है, इसका मतलब होता है या तो आप कह सकते हैं तसल्ली, या आप कह सकते हैं ढंग से, बेहतरी से, ढंग से नहीं, तसल्ली कह सकते हैं, धैर्य कह सकते हैं, ठीक है, एक कह सकते हैं, एक होता है वर्ड हिंदी में थोड़ा सा है, दिलासा कह सकते हैं, डाढ़ांस बंधाना कह सकते हैं, डाढ़ांस, ठीक है, ठीक है, हिम्मत देना मतलब किसी को, तो कंसोलेशन के ये सब मीनिंग्स होते हैं, ठीक है। आ, उसके बाद अगर इसमें गलती ढूँढने की बात की जाए तो मुझे तो कुछ दिख नहीं रहा है, गीता के पहले द लगाया हुआ है, उसके बाद कहीं पे किसी आर्टिकल की ज़रूरत नहीं है, तो आप जो है ये डिक्लेयर कर देंगे कि ये सेंटेंस बिल्कुल ठीक है। The principal offered me a tea but I denied it. तो यहाँ पे क्या दिक्कत है, टी एक अनकाउंटेबल चीज़ है, ठीक है, क्योंकि उसको हम गिन नहीं सकते, तो आ टी मत कहिए। Offered me tea but I denied it, denied second form है डिनाई का, ठीक है। इसका रूट फॉर्म मुझे आप कमेंट बॉक्स में लिख के बता सकते हैं। वैसे आज मैंने कोई क्वेश्चन नहीं किया आपसे, है ना, कोई बात नहीं, मैंने फोकस्ड रखा है ना इसलिए आपको। I was born on ninth June 1970 in Muzaffarpur. तो यहाँ पे क्या दिक्कत आपको दिख रही है? हाँ, बहुत सारी दिक्कत है यहाँ पे। यहाँ पे है ना, जब आप डेट के बारे में बात करते हैं तो द नाइन्थ जून 2012, जो भी पीछे डेट दी हुई है 1970, इस तरीके से आप बताते हैं। ये मैंने बहुत बार बताया हुआ आपको डेट्स को कैसे लिखते हैं, ठीक है। Mister Hemchandra Jha is planning to settle in Patna as soon as he retires in, in May the next year. अभी हमने नेक्स्ट और लास्ट की जो है बात की थी थोड़ी सी ही देर पहले, है ना, की थी ना कि जो लास्ट और नेक्स्ट आता है उसके साथ टाइम एक्सप्रेसिंग वर्ड आता है। तो यहाँ पे टाइम एक्सप्रेसिंग वर्ड किधर गया, ईयर आया हुआ है, ठीक है, ईयर मंथ ये सब भी हो सकते हैं, संडे मंडे ये सब भी हो सकते हैं। तो यहाँ पे है ना, इससे पहले नेक्स्ट या लास्ट से पहले आपको आर्टिकल यूज नहीं करना है। They appointed him a manager as he is efficient, है ना। तो यहाँ पे हमारा क्या दिक्कत है, जब भी आप अपॉइंट की बात करते हो, है ना, इस वर्ड की जब आप बात करते हो, अपॉइंट उसके बाद ऑब्जेक्ट भी दिया हुआ है, ऑब्जेक्ट दिया, ऑब्जेक्टिव केस का प्रोनाउन दिया हुआ है, ठीक है, हिम दिया हुआ है, ठीक है। तो इसके लिए जो कॉम्प्लीमेंट है ना वो यूज़ किया गया है, वो क्या है, मैनेजर या फिर आ मैनेजर जो है दिया हुआ है। तो हम क्या करेंगे, मैनेजर के पहले जो आ दे रखा है ना उसको यूज़ नहीं करेंगे, ठीक है, क्योंकि अननोन सी बात हो जाएगी ये, तो ये बात गलत हो जाएगी, इसलिए हम जो है इसको क्या नहीं करेंगे, आ को नहीं रखेंगे, इस आ को जो है हटा देंगे। They appointed him manager as he is efficient. उन्होंने अपॉइंट किया उसको मैनेजर, क्यों? क्योंकि उसकी एफिशिएंसी थी, उसकी योग्यता थी उसके पास मैनेजर की। He looks at everything from its the best side, best side, the best side. अब देखो सबसे पहले तो क्या होता है, uh, यहाँ पे होता है गुड, बेटर, बेस्ट। यहाँ पे बेस्ट है, उससे पहले द लगा रखा है। अकॉर्डिंग टू रूल ये बात बिल्कुल सही होनी चाहिए, लेकिन बेस्ट जो है यहाँ पे डिग्री के रूप में यूज नहीं हुआ है, ठीक है, यहाँ पे वो मेन डिग्री के रूप में यूज नहीं हुआ है। यहाँ पे ये बेस्ट साइड की बात कर रहा है, बेस्ट साइड की बात कर रहा है ना। उसके बाद, उसके बाद जो ये इट्स दिया हुआ है ना, इट्स, ये क्या होता है, इट इरेज कर लेते हैं, it, it possessive case, subjective case, उसके बाद इट्स, और इसका पोजेसिव प्रोनाउन नहीं होता है। इट्स जो है पोजेसिव केस है, पोजेसिव केस के बाद आप आर्टिकल यूज नहीं करते हैं, ठीक है, पोजेसिव केस के बाद आप आर्टिकल यूज नहीं करते हैं। अगर आप इसको डिग्री भी मानेंगे तो भी ये बात यहाँ पे इट्स के अनुसार जो है खारिज हो जाती कि इसके पहले आप द आर्टिकल नहीं लगाएंगे। और ये एक डिग्री भी है, थर्ड डिग्री भी है, सुपरलेटिव डिग्री भी है। सुपरलेटिव डिग्री से पहले आप द यूज़ करते हैं, लेकिन इस बात में इस तरीके से अगर हम बात कर रहे हैं तो हम यहाँ पे क्या यूज़ नहीं कर सकते, आर्टिकल द यूज़ नहीं कर सकते। इस प्रकार से हमारे Lucent English Book के सॉल्यूशंस चल रहे हैं कॉमन एरर के। फिलहाल हमने आर्टिकल के बारे में जानकारी प्राप्त की है, आगे हम नाउन एंड नंबर के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे और पार्ट्स वहाँ से जो हम बात कर रहे थे, क्या नाम लेते हैं, लेसन वाइज जब कॉमन एरर की बात कर रहे थे हम, तो वहाँ से हम प्रोनाउन के ऊपर आए हुए हैं, प्रोनाउन के काफ़ी दिए हुए हैं, तो वहाँ से भी हम जो है करते रहेंगे। मतलब एक्सरसाइज का लूसेंट से आपको कोई ना कोई वीडियो जरूर देखने को मिलता रहेगा। आप वीडियोस को शेयर कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, ठीक है, फेसबुक पेज को फॉलो कर सकते हैं, पर्सनली मुझे फॉलो कर सकते हैं rajbirsingh के नाम से अगर आप सर्च करेंगे तो वहाँ पे आईडी को फॉलो कर दीजिएगा और फिर पेज भी मिलेगा आपको, उसको भी फॉलो कर दीजिएगा, क्योंकि वहाँ पे मैं कुछ हमारे खेल से रिलेटेड जो है कुछ करने की कोशिश कर रहा हूँ और कुछ बेहतर पर्सनैलिटीज़ से मिलवाने की कोशिश कर रहा हूँ आपको ऑनलाइन फ़िलहाल तो, क्योंकि अभी कहीं पे जाके इंटरव्यू लेना अभी पॉसिबल नहीं हो पा रहा है हमारे लिए। तो thanks for watching, thank you so much, keep supporting me and my team. Thank you, thank you so much.